हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें हमारे चैनल की वीडियो की सारे नोटिफिकेसं सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन जरुर जबाएं हेलो दोस्तों, हमारी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों, मैं आपको यूपी एनेच्यम एनम के एंसर की बताने जा रहे हूं जिसका एक्जाम 27 जनरी 2019 को हुगा था तो दोस्तों ध्यान से देखिए इसमें से हमारा पहला प्रस्ण था अंधता का भारत में मुख्य कारण है तो इसका एंसर विटामीन A की कमी गर्भावस्था में 28 सब्ता बाददर्द रहित रक्तसराव किस में होता है इसका सही अंसर था प्लेसेंटा प्रीविया नेक्स्ट कोईशन CPR का पूरा नाम इसका पूरा नाम है कारणियो पलमोनरी रिससिटेशन नेक्स्ट कोईशन आधुनिक नर्सिंग के संस्थापक तो इसका सही अंसर है फ्लोरेंस नैटिंगल नेक्स्ट कोईशन चिकित्सा के जनक इसका राइट अंसर है हिपोक्रेट्स नेक्स्ट कोईशन डॉट्स दिया जाता है दोट्स किस भी मरम दिया जता है तो इसका सथी एंसर है TB यानि के 6 रोग next question सरीर में हड्यों की संख्या तो सरीर में हड्यों की संख्या डोटल 206 next question चार चमच में कितने एमल होते है तो इसका सथी एंसर है 20 aiml next question प्रसों के कितने अवस्थाएं होती हैंforder 2-2 कि soughthen में क्या किया जाता है इसका राइट सथ outcome yeah next question प्रूजर में कौन सा तीका नहीं रखा जाता है इसका राइट अंसर है dpty यानिकी diptheria perturit status नेक्स्ट कोईस्ट एक्सटन वेलकम साइन किसे कहा जाता है वेलकम किसे कहते हैं तो इसका राइट अंसर है so next question ECG संबंधित है right answer हिर्दय से next question पूर्षों में इस्थाई नस्बंधि को कहते हैं इसका right answer है vasectomy next question बच्चों में I.E.M. इंजेक्शन देने का उप्यूगती स्थान है इसका right answer vastus neutralis next question नौजात की सामानी हिर्दय गती right answer 120-160 bit per minute next question कारपस Luteum किसमें पाये जाता है इसका right answer है a ओवरी में यानिके अंडासे में next question सीशू कब social smile देने लगता है इसका right answer है तीनमा, next question श्रोडी कितने हड्डियों से मिलकर बनाटा है, तो इसका right answer है चार हड्डियों से मिलकर बना होता है next question गर्भावस्था का पता लगाने के लिए कौन सा हार्मोन उत्तरदाई है तो इसका राइट एंसर है HCG next question नौजात की स्वसंदर कितनी होती है तो इसका राइट एंसर है 35 बीट पर मिनट next question गर्भनाल कब इकसित हो जाता है तिसका राइट एंसर है 3 महिना next question सीसू को कब स्वात का पता चलने लगता है तिसका राइट एंसर है 3 महिने में next question दूद में क्या नहीं पाया जाता है तिसका राइट एंसर है आयरन दूद निर्माण में कौन सा हर्मोन सहायक है? दिसका राइट एंसर है प्रोलेक्टिन हर्मोन वयस्क में सामाने स्वसंदर कितना होता है? दिसका राइट एंसर है 12-18 बीट पर मिनट नवजात में समयनतम रित्यू का सबसे बड़ा कारण है तिसका राइट एंसर है आडियस गठिया रुप किस कारण से होता है तिसका राइट एंसर है यूरिक एसीड बैंटर जोनी सिब्सक्राइब को यह टोलु सांगा मकार्थ जूते हैं उक रहीच जोई इन्सेद हैं नेंश्च कुछ सामान्य राट कौन साल।ब मिज다 करते ही कहांवाग्मार मत्याइब दिय। इसका राइट एंसर है इसका राइट एंसर है विटामिन ऑस्थानिक गर्भावस्था में शावाने अरोपड कहां पर होता है इसका राइट एंसर है फैलिपियों ट्यूब में जन्म के बाद बच्चों को रक्त का थक्का जबाने के लिए क्या दिया जाता है यानि कि रक्तिस्राव से रोकने के लिए कौन सा दवा दी जाती है तो इसका सही एंसर है विटामिन के मूत्र में रक्त आने को क्या कहा जाता है हीं चुर मातवा हमे चुम हिंटना की दिमियरा भी खान पन्यकिक क्ले Allah पाइं है, Cause Mn Utrix Emniotic fruit का आयतन किससे मापा जाता है, तिस neutral insurance as next question किस बीमारी में platelets की संक्हों घड जाती है तिसका right answer है डेंग्यू में next question है, दर्ध निवारक दवा कॉंण सी है, तो इसका right answer है NLCC, next question है, तंचरिका नली में दोस किस की कमी सो हो जाती तो इसका राइट एंसर है फॉलिक एसिट की कमी इसना है फर्ष्ट रेफरल यूनिट कौन है इसमें राइट एंसर है प्रात्मिक स्वास्तकिंद्र यानि की पीच सी नेक्स्ट क्वेश्चन है जन्म पंजी करण कितने दिनों के अंदर हो जाना चाहिए तो राइट होती हैं इसमें राइट एंसर है इनमें से सभी बाकि जो तीन आपसन थे वह चौथा लाश्ट आपसन जो था इन में से सभी वो राइट था नेक्स्ट कुश्चन है, बलड ग्रूब की कोच किसने की? इसका राइट अंसर है, Karl L.S. नेक्स्ट कुश्चन है, जीवाडू की कोच किसने की? इसका right answer ठा एंट्टोरी वॉन लिवेन हाग मारा next question है पुरुस seks हार्मौन कौन सा है इसका right answer है टेस्टेस्ट राउन next question है फैलोपियन ट्यूग में सूजन को क्या कहते है इसका right answer है इसका right answer है सलपेंज हैто next question है नवजात कितने दिन के सिसू को कहते है येरो सर्थाइस दिन के सुसु को नौजात सिसु कहा जाता है नेक्स्ट कोश्चन है अंडोत सर्ग में सहायक हार्मोन कौन सा है इसका राइट एंसर है लेच लेच हार्मोन नेक्स्ट कोश्चन है नाभी नाल में रक्त वाहिकाओं की संख्या इसका right answer था 2 धमनी और 1 सीरा Next question हमारा है नौजाद के जन्म के बाद प्लेसिंटा कब तक निकल जाना चाहिए तो इसका right answer था 15 से 30 मिनट के अंदर Next question है W अच्चो के अनुसार जन्म के कितनी देर बाद इस्तनपान सुरू कर देना चाहिए इसका right answer है 30 मिनट 30 मिनट के अंदर इस्तनपान शुरू कर देना चाहिए नेक्स्ट कुश्चन है इन में से कौन स्रोडी के भाग है इसका राइट एंसर था इन में से सभी इनॉमिनेट बोन, सेक्रम बोन, कौकिक्स बोन और चौथा अपसन था इन में से सभी तो राइट एंसर है इन में से सभी नेक्स्ट कुश्चन है मा के पेट में सिसू के पहली हलचल को क्या कहा जाता है इसका राइट एंसर है क्विक्निंग मा के पेट में सिसू के पहली हलचल को क्विक्निंग कहा जाता है नेक्स्ट कुश्चन है जरीर में जल और इलेक्ट्रोलाइट कौन संतूलन करता है? सरीर में जल और इलेक्ट्रोलाइट का संतूलन का कारे किसका होता है? तो इसका right answer है त्वचा. Next question है, बच्चे की लंबाई 12 माँ पर कितनी होनी चाहिए? बारमा यानि की एक साल के बच्चे की लंबाई कितनी होनी चाहिए? तो इसका right answer था 75 cm. Next question है, विटामिन की कमी से कौन सा रोग नहीं होता है? तो इसका right answer था, ग्वाइटर. ग्वाइटर, आयोडीन की कमी से होता है. विटामिन की कमी से नहीं, इसलिए right answer हो ग्या, ग्वाइटर. Next question था, वयस्क को IEM injection कितने ml तक दिया जा सकता है? एक सामाने वयस्क को IEM injection कितने ml तक दिया जा सकता है? तो इसका right answer था, 2 ml तक. 2 ml तक IEM injection हम लोग दे सकते हैं. Next question है, hypertension की सबसे उप्यूक्त दवा कौन सी है? तो इसका right answer है, MgSO4 यानि की Magnesium Sulphate. Next question है, नौजाद सिसू के फिफडों को परिपक्व करने की दवा? यानि कि नौजाद सिसू के फिफडों को परिपक्व करने के लिए कौन सी दवा दी जाती है? इसका right answer है, बीटा मित्था सून. Next question है, इस्तरियों के लिए सामान ये स्रोडी? इस्तरियों के लिए सामान श्रोडी कौन सी है? इसका right answer है, डाइनिक वाइड. डाइनिक वाइड, पेल्विक. Next question है, 1000 से 2000 ग्राम वजन वाले बच्चों को क्या कहा जाता है? इसका right answer है, अधिक कम वजन वाले बच्चे. Next question है, स्वसन किसे कहा जाता है? इसका right answer था, फेफडों में वाइडान प्रदान. अगर LMP 20 जून 2018 है, तो EDD क्या होगा? इसका right answer था, 27 मार्च 2019. Next question है, कुपोसर को मापने का सबसे उप्यूकती इस्थान कौन सा है? इसका right answer था, बाजू का परिमाप. Next question है, नाभी नाल के दबने का कारण क्या होता है? तो इसका right answer था, साढ़े तीन किलो से अधिक वजन का सिसू. Next question है, बहुस अगरभता में एक बच्चे के जन्म के बाद क्या नहीं करना चाहिए? तो इसका right answer था, में थर्जिन नहीं देना चाहिए. Next question है, प्रसव के तीसरे चरण में क्या होता है? इसका right answer था, प्लेसेंटा का निसकासन. Next question है, सबसे बड़ी कोशिका, सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है? तो इसका right answer था, ओवम. Next question है, एक ब्यक्ति से दूसरे ब्यक्ति में फ्यलने वाला रोग? एक ब्यक्ति से दूसरे ब्यक्ति में फ्यलने वाला रोग कौन सा होता है? तो इसका right answer था संचारी रोग यानि कि कम्मिनिकेबल डीचीज Next question है बूढों में होने वाला सामाने घाओ इसका right answer था मुत्रमार्ग में घाओ Next question है माता से बच्चे में एड्स को जाने से रुकने वाली दवा कौन सी है तो इसका right answer था नेविरा पीम Next question है प्रसों के द्विती चरण में दी जाने वाली दवा इसका right answer था अक्सी टोसीन Next question है इस्तन पान कराने वाली माता को प्रती दिन केल्सियम की कितनी आवस्यक्ता होती है तो इसका right answer था 1000 मिलिग्राम Next question है सीरा और धमनी के जूड को क्या कहते है इसका right answer है एनाश्टोमोसीस Next question है ब्रूर किसे कहा जाता है इसका right answer था जीरो से आट सब्ता तक के बच्चे को ब्रूर कहा जाता है Next question था साथ सब्ता के बाद एंब्रियो क्या कहलाता है तो इसका right answer था गर्भस्त सिसू Next question है कोलन, ब्रियदांद और रिक्टम किसके भाग है इसका right answer था बढ़ियात Next question है पीपीज का सामान्य कारण पीपीज यानि कि पोश्ट पार्टम हैमरेज जिसका right answer था रिटेंड प्लेसिंटा Next question है मा के दूद को कमरे के तापमान पर कितनी देर तक रख सकते हैं तीटी यानि कि टेटनेस टॉकसाइड Next question है बीसीजी का टीका किस रुख से बचाव करता है जिसका right answer था टीबी यानि कि 6 रुख Next question है इस तनपान कराने वाली माता को प्रती दिन कितने कैलोरी के आवस्यकता होती है जिसका right answer था 3000 कैलोरी Next question है सैस्वा वस्था किसी कहते हैं इसका right answer है 28 दिन से लेकर एक वर्स तक के समय को सैस्वा वस्था कहते हैं Next question था मा के दूद को कितने तापमान पर रखना चाहिए इसका right answer था 25 डिग्री सेल्सियस Next question है दूद उत्सर्जन में सहायक हर्मोन कौन सा है इसका right answer था आक्सीटोसीन दूद उत्सर्जन में आक्सीटोसीन हर्मोन और दूद निर्मान में प्रोलैक्टिन हर्मोन Next question है सीसव कब सोसल इसमयल देने लगता है तुसका right answer था तीन माह में Next question है दूद में सभसे अधिक क्या पाया जाता है तो इसका राइट एंसर है केल्सियम और वसा नेक्स्ट पॉस्चन है निर्जली करण में क्या उप्योग किया जाता है इसका राइट एंसर है ओ आरियस